दोस्तों, धरती पर इंसानों की बनाई गई एक से बढ़कर एक खूबसूरत और आकर्षण चीजें हैं, जिन्हें देखने के लिए हर साल पर्यटक एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। ऐसे में इंसानों ने धरती पर एक ऐसी चीज भी बनाई जिसे अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं the great wall of China की, जो इतनी लंबी है जिसकी सटीक तस्वीर के लिए आपको अंतरिक्ष में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक जाना होगा। ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि आखिर इतनी लंबी दीवार को कैसे बनाया गया और इसे बनाने की मुख्य वजह क्या थी, जिसका जवाब बीते कुछ सालों में वैज्ञानिकों की टीम ने खोज निकाला है। जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर ऑन कर लेना। चीन की राजधानी बीजिंग शहर में दुनिया की सबसे लंबी और पुरानी दीवार है, जिसे the great wall of China के नाम से जाना जाती है। ये दीवार मिट्टी और पत्थरों की मदद से बनाई गई है। अगर आप the great wall of China के एक छोर से दूसरे छोर तक पैदल चलते हो तो आपको लगभग सत्रह महीने का वक्त लग जाएगा, जिस वजह से इस दीवार को पूरा देख पाना किसी भी पर्यटक के लिए संभव नहीं होता है। ये दीवार ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से होकर घने जंगल और गर्म रेगिस्तानी इलाके होकर गुजरता है, जिसकी कुल लंबाई इक्कीस हजार एक सौ छियानवे किलोमीटर है। ऐसे में आज के आधुनिक समय में the great wall of China पर पैदल चलना भी मुश्किल हो जाता है। वही आज से कई सौ साल पहले इस दीवार को मजदूरों ने कैसे बनाया होगा। कहा जाता है कि the great wall of China को बनाने में देश के विभिन्न शासकों का हाथ था, जिन्होंने दुश्मन देशों से अपनी देश की रक्षा करने के लिए पांचवीं से सोलहवीं शताब्दी के बीच चीन की विशाल दीवार को बनाने का काम पूरा करवाया था। हालांकि आज the great wall of China का बहुत बड़ा हिस्सा टूट चुका है या फिर इस दीवार के कई सारे पत्थर गिर चुके हैं, लेकिन बीजिंग के जिम सामलिंग पहाड़ पर ये दीवार आज भी अपनी वास्तविक हालत में है। यानी इस जगह पर ना तो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का कुछ खास नुकसान हुआ है और ना ही उसके पत्थर निकले हुए हैं, जिस वजह से इस जगह पर दीवार के असल ऐतिहासिक रूप को देखा जा सकता है। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना के इस हिस्से में आठ सौ मीटर के बाद एक वॉच टावर देखने को मिलेगा, जिसके ऊपर खड़े होकर पर्यटक आसपास के पहाड़ और जंगलों का मनोहर दृश्य देख सकता है। इतना ही नहीं, वॉच टावर के निचले हिस्से में एक साथ पचास लोगों को ठहरने या रुकने की जगह बनाई गई है, जबकि उसमें हवा की आवाजाही के लिए बड़े बड़े खिड़कियां भी है। इस तरह ग्रेट वॉल ऑफ चाइना में कुल पच्चीस हजार वॉच टावर है, जहां प्राचीन काल में चीन के सैनिक ठहरते थे और उनके ऊपर खड़े होकर दुश्मन की गतिविधि पर नजर रखते थे। इतना ही नहीं, इन वॉच टावर में खास तरह के सुरंग यानी छेद भी है, जिनके ऊपर शोधकर्ताओं ने काफी रिसर्च किया। उनकी रिसर्च से पता चलता है वॉच टावर पर बनाई गई सुरंग दुश्मन सेनाओं द्वारा हमला किए गए परिस्थिति में इस्तेमाल किए जाते थे, जिनकी मदद से दुश्मन पर आग की गोले या फिर तोप से हमला किया जाता था। इससे वॉच टावर के अंदर सैनिक दुश्मन के हमलों से सुरक्षित रहते थे, जबकि उनके ऊपर जवाबी कार्रवाई भी कर सकते थे। ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि आखिर चीन के शासकों को किस दुश्मन का खतरा था, जिसकी वजह से उन्हें इतनी बड़ी और मजबूत दीवार को खड़ा करने का निर्णय लेना पड़ा था। दरअसल उस दौर में मंगल शासक का आतंक पूरे एशिया में फैला हुआ था, जो समृद्ध राज्य को हड़पने या फिर उनके ऊपर हमला करके उन्हें लूट लेते थे।
ऐसे में मंगलों के हमलों और लूटपाट से बचने के लिए चीन के शासकों ने एकजुट होकर the great wall of China को बनाने का फैसला किया था, जो सिर्फ़ एक सुरक्षा दीवार ही नहीं, बल्कि अपने आप में एक मिलिट्री बेस हुआ करता था। लेकिन ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना को खड़ा करना इतना भी आसान नहीं था, जिसे आज से कई सौ साल पहले बिना किसी आधुनिक मशीन द्वारा बनाया गया था। इतना ही नहीं, इस दीवार का एक बहुत बड़ा हिस्सा ऊपरी इलाके में भी आता है, जहाँ तक एक आम इंसान को पहुँचना भी चुनौती भरा है। ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि उस दौर में चीन की दीवार को बनाने के लिए उस मुश्किल जगह तक कैसे पहुँचा गया था और कैसे पूरी दीवार को बनाने का काम पूरा किया होगा। इसके लिए शोधकर्ताओं की टीम ने काफ़ी सालों तक ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना के ऊपर रिसर्च की। उन्होंने इसकी कंस्ट्रक्शन को लेकर चौंकाने वाले खुलासे किए थे। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना के कुछ हिस्से में पचास से भी ज़्यादा गुप्त दरवाजे भी है, जिसकी मदद से दीवार पर चढ़े बिना एक जगह से दूसरे जगह तक पहुँचा जा सकता है। ये दरवाजे दीवार के निचले हिस्से पर मौजूद हैं। वो पहाड़ों और घने जंगलों के बीच छुपे हुए थे और उन्हें आसानी से नहीं देखा जा सकता। जब शोधकर्ताओं की टीम ने इस दरवाजे को बनाने का मकसद तलाश करने की कोशिश की तो वे इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि इन शासकों ने जानबूझकर इस दरवाजे को बनाया होगा। उस दौर में चीन के सैनिक इन दरवाजों का इस्तेमाल करके अपने राज्य से मंगल के राज्यों में घुसपैठ करते होंगे, जबकि मंगल सैनिकों की वेशभूषा अपनाकर उनके ऊपर निगरानी करते होंगे। जब चीनी सैनिकों का काम पूरा हो जाता था, तब वे इन्हीं गुप्त दरवाजे का इस्तेमाल करके आपस अपने देश लौट जाते थे, जबकि दरवाजों का मुँह बड़े बड़े पत्थर और चट्टानों की मदद से बंद कर दिए जाते थे। इतना ही नहीं, ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना में गुप्त सुरंग भी बनाई गई थी, जिसमें एक सुरंग को शोधकर्ताओं की टीम ने अपने रिसर्च के दौरान खोजा था। चीन की दीवार में इस गुप्त सुरंग को बनाने का मकसद ये था कि अगर मुगल सैनिक चीन में घुसपैठ करने की या दीवार पर चढ़ने की कोशिश करते हैं तो उस स्थिति में चीन की सैनिक सुरंग की बाहरी दीवार को तोड़कर उनके ऊपर हमला कर सकते थे और उन्हें दीवार पर चढ़ाई करने से रोक सकते थे। चीन की दीवार में शोधकर्ताओं को एक ही सुरंग मिली है, जिसकी दीवार अंदर की तरफ़ से टूटी हुई है। यानी उस सुरंग की मदद से चीन सैनिकों ने मंगल सेना को अपने देश में घुसपैठ करने से रोका होगा। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि चीन की दीवार पर सिर्फ़ एक ही सुरंग है, बल्कि पूरी ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना में अलग अलग जगह पर इस तरह की गुप्त सुरंग बनाई गई है। हालाँकि चीन की सैनिकों को कभी भी अन्य सुरंग का इस्तेमाल करने का ज़रूरत नहीं पड़ी थी, जिसकी वजह से उनकी दीवारों को नहीं तोड़ा गया है। ज़ाहिर सी बात है, जब चीनी शासकों ने इस दीवार को मिलिट्री बेस के रूप में तैयार करवाया होगा तो इसका कोई ना कोई हेडक्वार्टर भी होगा। लिहाजा उस हेडक्वार्टर को खोजने के लिए शोधकर्ताओं की टीम ने ड्रोन की मदद ली थी, जिसकी मदद से ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना के शुरुआती पॉइंट यानी गोबी डिजर्ट के पास एक बड़ा सा किला खोज निकाला था। शोधकर्ताओं की माने तो ये किला बहुत ही बड़ा और आकर्षण है, जिसे रेगिस्तान के बीचों बीच बनाने का दूसरा मकसद समझ में नहीं आता है। इसलिए ये माना जाता है कि ये किला ही ग्रेट वॉल ऑफ़ चाइना का हेडक्वार्टर रहा होगा।
इस दीवार का एक हिस्सा समुद्र में जाकर खत्म होता है, जहाँ पर भी वॉच टावर मौजूद है और वहाँ के चीनी सैनिक हर वक्त दुश्मन पर नजर रखने का काम किया करते थे। इतना ही नहीं, गोबी डिजर्ट में ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का एक पुराना सुर भी है, जहाँ इस दीवार का पुराना हिस्सा 250 किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। ये दीवार वर्तमान में काफी खस्ता हालत में है, जिसके ऊपर चढ़ाई नहीं की जा सकती है। लेकिन प्राचीन काल में चीन शासकों द्वारा ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को बनाने से पहले इस दीवार को बनाया गया था, जिसका ज्यादातर हिस्सा मिट्टी और लकड़ी के टुकड़ों से मिलकर बना हुआ है। ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि इस दीवार को क्यों बनाया गया था, जबकि उस दौर में मंगल का खतरा भी नहीं था। आपको बता दें, उस दौर में चीनी शासकों को हेंस का खतरा था, जो मंगल शासकों से ज्यादा खतरनाक थे। हेंस के खतरों से बचने के लिए इस दीवार को बनाई गई थी, जिसके बाद बढ़ती समय के साथ साथ मंगल का खतरा होने लगा और चीनी शासकों ने इस दीवार से प्रेरित होकर ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को बनाने का निश्चय किया। हालांकि इस दीवार को बनाना इतना भी आसान नहीं था, लेकिन चीन की सुरक्षा के लिए समर्पित मजदूरों ने दिन रात मेहनत करके इस काम को पूरा किया था। कहा जाता है कि इस दीवार को बनाने के लिए मजदूरों ने पत्थरों से चट्टानों को तोड़कर अलग करते थे, जिसके बाद उन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने का काम किया जाता था। फिर उन सभी चट्टानों और पत्थरों को कंस्ट्रक्शन साइट पर लाया जाता था, जिसके लिए घुड़सवार और पैदल मजदूरों की मदद ली जाती थी। वही दूसरे मजदूर मिट्टी, रेत और कंकड़ समेत अन्य चीजों को इकट्ठे करके पत्थरों के टुकड़ों को आपस में जोड़ने के लिए एक गाढ़ा पेस्ट तैयार करते थे, जिसके बाद दीवार को बनाने का काम पूरा किया जाता था। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना कुछ जगह पर ऊंचे पहाड़ों और घने जंगलों के बीच है, जिस जगह पर दीवार और वॉच टावर को बनाना बहुत ही मुश्किल काम था। ऐसे में दीवार बना रहे मजदूरों के साथ साथ भारी भरकम चट्टानों की ढलाई करने वाले लोगों की भी जान को खतरा रहती थी, जो कभी पहाड़ से नीचे गिरकर अपनी जान गंवा देते थे। वही कुछ लोग दीवार ढह जाने से पत्थरों के बीच दबकर मर जाते थे। एक अंदाज के मुताबिक ग्रेट वॉल ऑफ चाइना पूरा बनने तक लगभग चार लाख से ज्यादा मजदूर अपनी जान गंवा चुके थे, जबकि शवों को पास की शहर तक भी नहीं ले जाया गया था और उन्हें पत्थरों के नीचे ही दफन कर दिया गया था। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना में अलग अलग जगह पर सीढ़ियाँ और पुल भी बनाया गया है, जिन्हें पार करने वक्त पर्यटकों को खास सावधानी बरतनी पड़ती है। कहा जाता है कि ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को देखने के लिए हर साल लगभग एक करोड़ लोग चीन जाते हैं, जबकि इस दीवार को अब तक सिर्फ तीन लोग द्वारा ही एक छोर से दूसरी छोर तक देखा गया है। शोधकर्ताओं की माने तो अगर चीन में मौजूद सभी सुरक्षा दीवारों को एक साथ जोड़ दिया जाए तो उसका फैलाव आधी से ज्यादा दुनिया को अपने कब्जे में कर लेगा। लेकिन अफसोस की बात है कि ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का लगभग चालीस प्रतिशत हिस्सा टूटकर खराब हो चुका है, जिसकी वजह से इस दीवार की सुंदरता पहले की तरह कायम नहीं है। हालांकि इसके बावजूद यूनेस्को ने ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का नाम विश्व धरोहर के रूप में सूचीबद्ध किया है, जिसकी वजह से अगर ये दीवार पूरी तरह से खत्म भी हो जाती है तो इसका ऐतिहासिक महत्व कभी भी खत्म नहीं होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना, एंड हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।